चलो, पिछले क्लास में हम लोग देख रहे थे स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट। क्या देख रहे थे? Stoichiometric coefficient. एक बार रिकैप करते हैं क्या हम लोग अभी तक क्या क्या पढ़े। जैसे आज हम लोग लगता है कि सिक्स क्लास या फिर सेवन क्लास चल रहा होगा, सेवन क्लास शायद। तो हम लोग देखते हैं कि पहला क्लास से क्या देखे। सर सबसे पहले हम लोग टॉपिक का नाम देखे थे some basic concept of chemistry, जो चैप्टर का हम लोग नाम है। तो हम लोग पहला चैप्टर शुरुआत किए केमिस्ट्री का, तो उसका नाम था some basic concept of chemistry. अच्छा, कोई फिजिक्स बोल रहा था क्या? <laughs> यहाँ पे some basic concept of chemistry. अब इसमें जो मेन हीरो है, जैसे हम लोग कोई भी मूवी वगैरह देखते हैं तो वहाँ पे मेन गुंडा रहता है, हालांकि गुंडा को कोई वैल्यू देता नहीं है, हीरो को देखता है। तो इसी प्रकार से यहाँ पे जो मेन हीरो है वो मेन हीरो का नाम क्या है? मोल। क्या है? मोल। अब यही इसी के बारे में हम लोग पूरा जर्नी देखेंगे कि इसका जन्म कहाँ से हुआ, ये अभी कहाँ तक जा रहा है। तो हम लोग सबसे पहले इसका जन्म के बारे में ही देखें तो हम लोग का एक ही कंसेप्ट समझ में आया कि सर हमें चाहिए पार्टिकल्स की संख्या। क्या चाहिए? पार्टिकल्स की संख्या। कि सर अगर कोई भी पदार्थ है तो ये पदार्थ हम लोग जानते हैं कि कौन सा तत्व से मिलकर के बना हुआ है, कौन से तत्व से मिलकर के बना हुआ है, कौन सा एटम वगैरह से, सबसे एलिमेंट वगैरह से मिलकर के बना हुआ है। ठीक है सर, मान के चलो यहाँ पे हम दे दिए एल्युमिनियम। क्या चीज दे दिए? एल्युमिनियम। या फिर मान के चलो इस मार्कर का ही एग्जांपल ले लो, ये मार्कर मान के चलो ये हम लोग को है एल्युमिनियम का बना हुआ। किसका? एल्युमिनियम। तो सर ये तो जान गए कि ये बना किससे है। अब रहा बात इसके अंदर भी छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं, छोटे छोटे क्या होते हैं, मॉलिक्यूल्स होते हैं, एटम्स होते हैं। तो सर हम लोग जानना चाहते हैं कि इसके अंदर कितने एटम्स होंगे जिसे मिल करके ये क्या बना है, मार्कर बना है। तो इसी को जानने के लिए हम लोग वहाँ पे ढूंढने गए कि कितना इसमें एटम्स प्रेजेंट है या फिर कितना इसमें मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट है, जिसे हम लोग को काउंट करना इम्पॉसिबल है। काउंट करना इम्पॉसिबल है। क्यों? क्योंकि सर ये जो एटम होता है, हालांकि ये सब एटम वगैरह क्या होता है सर, कितने और स्मॉल होते हैं, इसकी जानकारी हम सेकंड चैप्टर जब पढ़ाएंगे जिसका नाम है एटॉमिक स्ट्रक्चर्स। क्या है? Atomic structure. तो वहाँ पे हम लोग विस्तार से देखेंगे। जैसे तुम लोग सुना होगा कि जैसे हम लोग को रहता था रदरफोर्ड, इस सब का नाम सुना था, अरे देखा नहीं देखा, बोर का परमाणु मॉडल ये सब हो गया। फिर हम लोग देखे थे डाल्टन्स वगैरह ये सब का देखे थे। तो वो सारा कुछ फिर से हम लोग को समझना है पूरा। फिर हम लोग ये भी जानेंगे कि जो हम लोग देखते हैं कि सबसे छोटा जो है हम लोग को, सबसे छोटा जो हम लोग को क्या है, इलेक्ट्रॉन है। क्या है? इलेक्ट्रॉन हो गया, प्रोटॉन हो गया, न्यूट्रॉन ये सब हो गया, ये लोग सबसे छोटा माना जाता है। एटम से भी क्या है, बहुत छोटा है। तो आखिर इस सब का डिस्कवरी कहाँ से हुआ, इस सब के बारे में पता कैसे चला, इसको हम लोग कैसे जानेंगे, इन लोग को वैल्यू कैसे निकाला गया, ये सब का इन्फॉर्मेशन कौन देगा, सेकेंड चैप्टर। और वहीं पे हम लोग एटम्स वगैरह ये सब का सारा कुछ हम लोग देखने वाले हैं। तो अभी उसको पढ़ने से पहले हम लोग सिंपल जान गए कि जैसे हम लोग कोई भी पदार्थ वगैरह रहता है तो वो कुछ ना कुछ चीज़ से बना रहता है। क्या चीज़ बना रहता है, तो उसको हम लोग देखते हैं कि कौन सा एलिमेंट से बना है। जैसे अभी इसको बोल दिया कि एल्युमिनियम से बना है। क्या बना है?
एल्युमिनियम से। तो ऐसा नहीं कि एल्युमिनियम से, तो इसमें क्या होता है, छोटे छोटे एटम्स होते हैं, छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स होते हैं जिसको हम लोग देख नहीं सकते हैं, बहुत एकदम स्मॉल होता है। तो इसी को संख्या को हम लोग काउंट करना है। अब मान कर चलो यहाँ पे बोलेंगे कि इसमें कितने मार्कर है, कितना बोलोगे? चार। क्यों बोला सर? यहाँ पे तो दिखाई दे दिया। अब जो चीज दिखाई नहीं देगा तो वहां पे मान के चलो हम एक मुट्ठी यहाँ पे हम बालू रख लेते हैं, मान के चलो ना, और बोलेंगे कितना है, तो क्या काउंट कर पाओगे? नहीं सर, वो दिखना भी तो चाहिए थोड़ा। तो अगर वो जितना हम लोग को दिखाई देता है उसे हम लोग काउंट कर पाएंगे, लेकिन ये सब क्या है, इतने स्मॉल है, इतने स्मॉल है जिसे संभव नहीं है काउंट करना। देखेंगे तब तो काउंट करेंगे। तो ये इसका काउंट करने के लिए हमारे पास साइंटिस्ट लोग अपना अपना योगदान दिए, जिसमें से एक अहम रोल किसका रहा? आवोगाद्रो का। किसका रहा? आवोगाद्रो। एक साइंटिस्ट थे, साइंटिस्ट का नाम ही था आवोगाद्रो। क्या नाम था? आवोगाद्रो। इन्होंने ही पूरा हम लोग को कंसेप्ट दिया जिससे हम लोग समझ पाएंगे कि कोई भी पदार्थ है उसमें कितने एटम्स या फिर कितने मॉलिक्यूल्स अवेलेबल है, कितने वहाँ पे मौजूद है, कितना से मिल करके वहाँ पे बना हुआ है। तो हम लोग देखें क्या समझ में आया कि एटम की संख्या को जानना है तो उससे पहले हम लोग को मोल जानना है। क्या चीज़ जानना है? मोल। तो वहां से ये हम लोग एक रिलेशन बताए थे। क्या बताए थे कि अगर एक मोल की बात करें, कितना बात करें? एक मोल का, तो एक मोल में जो एटम की संख्या होता है वो देखो कितना होता है, six point zero two two into ten to the power twenty three. इतना एटम्स होते हैं। इतना क्या होते हैं? एटम्स वहां पे प्रेजेंट होते हैं। कितना में? एक मोल में। अब ये एक मोल, इस सब का कहानी समझो। जैसे हम लोग देखते थे कि सर कोई भी वस्तु एक केजी, कितना है? एक केजी। क्या एक केजी बराबर नहीं जानते कितना उसका वेट होगा? सो आराम से जानते हैं सर एक केजी बराबर होता है कितना? एक हजार ग्राम होता है। अगर हम बोलेंगे पाँच केजी तो क्या नहीं जानोगे? सर जानते हैं कितना होता है, पाँच हजार ग्राम होता है। तो जैसे इस प्रकार से कोई भी वस्तु को तौलने वगैरह करने के लिए हम लोग को एक रिलेशन दिया था। क्या ये हम लोग को पहले से आता आया था क्या? नहीं, साइंटिस्ट लोग मेजर करके हम लोग को बताया कि इस प्रकार से एक रिलेशन होता है जिससे हम लोग कोई भी वस्तु को मेजर कर पाएंगे, उसको तौल सकेंगे। उसी प्रकार से जो पार्टिकल्स वगैरह होता है इसे हम लोग देख भी नहीं पाते हैं और इसको हम लोग काउंट करना तो बहुत मुश्किल का सवाल है। तो इसी को काउंट करने के लिए हमारे पास जो आवोगाद्रो थे ये हम लोग एक नंबर दिए थे और नंबर एक रिलेशन हम लोग को क्या बताया कि एक मोल बराबर कितना होता है, six point zero two two into ten to the power twenty three. अब थोड़ा सा देख लो कि ये कितना वैल्यू होता है। जब हम लोग दस के पावर छः करते हैं तो इसको बोलते हैं दस लाख। इसको हम लोग क्या बोलते हैं? दस लाख। दस लाख कहने का मतलब तो समझ ही जाते हो। फिर चलो आप समझ लो दस के पावर छः में ही उसी प्रकार से दस के पावर नौ करते हैं तो ये हम लोग को क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है एक बिलियन। इसका मतलब क्या होता है? सौ करोड़ होता है। कितना होता है? सौ करोड़। अब समझ लो कि ये सौ करोड़ रहता है, उसके लिए दस के पावर नौ है। क्या सौ करोड़ को गिन पाओगे जल्दी?
अब समझ लो कि सिर्फ यहाँ पे दस के पावर नौ करते हैं तब इतना होता है, अब देख लो कितना और ज़्यादा है, दस के पावर तेईस है, मतलब नौ का दो गुना से भी ज़्यादा है, है कि नहीं है? अरे है कि नहीं? तो इसका मतलब सर ये बहुत ज़्यादा संख्या है। अब समझ लो कि कितना छोटा छोटा पार्टिकल्स होगा, कितना छोटा छोटा एटम होगा, जिन लोगों को संग्रह करके इतना संख्या में जब काउंट करेंगे तब उसके बराबर कितना होता है, एक मोल। अब अगर मान के चलो उतना छोटा इसे हम लोग देख भी नहीं पाएंगे तो क्या उन लोग को काउंट कर पाएंगे? मुश्किल है। इसलिए ये जो आवोगाद्रो था ये हम लोग को एक रिलेशन दे दिया था कि तुम लोग को टेंशन नहीं लाए, हम यहाँ पे काउंट कर चुके हैं, काउंट करने के बाद हम एक वैल्यू बता दिया। जैसे बताओ सबसे शुरू जो हम लोग को साइंटिस्ट था वो बता दिया कि एक हज़ार ग्राम होगा, तुरंत हम लोग क्या बोलेंगे, एक के जी, हम लोग इसी को जान रहे हैं। उसी प्रकार से वो साइंटिस्ट इतना पार्टिकल्स का, इतना आइटम्स को संग्रह किया, उतना संख्या को एक रिलेशन बता दिया कि उतना को क्या बोलेंगे, एक मोल बोलेंगे। तो अगर यदि मान के चलो एक मोल का वैल्यू जान गए तो अगर कोई बोलेगा दो मोल का कितना होगा तो इसका दो गुना कर देंगे, मतलब टू से मल्टीप्लाई, तीन मोल बोलेगा तो तीन से मल्टीप्लाई, चार बोलेगा तो चार से मल्टीप्लाई। तो इस प्रकार से हम लोग निकालने में सक्षम हो पाए कि कितना उस मॉलिक्यूल्स में, उस मतलब वो सब्सटेंस में कितने एटम्स प्रेजेंट है, कितने मॉलिक्यूल प्रेजेंट है, कितना उसमें पार्टिकल प्रेजेंट्स है, ये सारा कुछ हम लोग कैलकुलेट कर पाए। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यही हम लोग को खड़ा हुआ था कि आखिर ये मोल होता क्या है, मोल आखिर होता क्या है। सर हम लोग ये तो जान गए कि कोई भी, भी अगर हम लोग को जीवन में बोलेगा कि वहां पर पांच मोल अवेलेबल है, कितना है, पांच मोल, तो हम बता सकते हैं कि अगर वहां पे पांच मोल है तो उसके पास कितना आइटम होगा। कैसे सर? हम लोग जानते हैं कि एक जो मोल होता है उसमें इतना आइटम होता है, तो पांच में कितना होगा, तो sir five into six point zero two two और इंटू में ten to the power twenty three, तो इतना हो जाएगा। मतलब सर हम लोग काउंट करने समझ गए, लेकिन सबसे पहला सवाल यही हो गया कि सर मोल आखिर होता क्या है। तो मोल के बारे में देखे थे कि मोल कुछ नहीं, एक फिजिकल क्वांटिटी है। एक क्या है, फिजिकल क्वांटिटी। कहने का मतलब एक मेजर करने का तरीका, एक हम लोग वैल्यू है, एक हम लोग क्या है, वैल्यू, जो हम लोग को हम लोग को डायमेंशन लेस होता है। अब ये डायमेंशन लेस करने का मतलब जब फिजिक्स का पहला चैप्टर पढ़ोगे यूनिट एंड डायमेंशन, वहां अच्छा से समझ जाओगे, कोई दिक्कत अगर पढ़ लियोगे तब समझ में आया होगा कि जब जैसे देखो एक होता है यूनिट और एक होता है डायमेंशन। यूनिट कहने का मतलब कभी भी अगर हम लोग डिस्टेंस की बात करते हैं, किसका बात करते हैं, डिस्टेंस, तो डिस्टेंस का यूनिट क्या होता है सर, मीटर होता है। क्या होता है, मीटर। वजन की बात करेंगे तो क्या बोलोगे, के जी हो गया सर, ग्राम हो गया, ये सब हो गया। तो उसी प्रकार से इन लोग का डायमेंशन होता है। डायमेंशन तीन चीज को लेकर के चलते हैं। एक चलते हैं हम लोग वेट का, किसका लिखते हैं, वेट मतलब मास वगैरह का। एक हम लोग चलते हैं लेंथ वगैरह मतलब लंबाई वगैरह को। तो एक हम लोग देखो जब मास वगैरह की बात करते हैं तो उसको एम से दिखाते हैं, किससे, एम से। लेंथ इस सब का बात होता है तो उसके लिए एल दिखाते हैं, और समय के लिए दिखाते हैं टी से। तो इसी प्रकार से हम लोग को डायमेंशन पढ़ना होता है। अब उसमें मान के चलो हम लोग का रहा ऐसा, केजी स्क्वायर, तो केजी में कितना है दो, और केजी के लिए डिनोट क्या करते हैं, मास। मास करने मतलब सिर्फ एम, एम का पावर कितना है दो, तो यहाँ पे लिखेंगे दो। और क्या इसका यूनिट में कहीं पे लंबाई या फिर हम लोग को टाइम दिखाई दिया नहीं, तो उसके लिए यहाँ पे लिखेंगे जीरो जीरो। तो इस प्रकार से रिप्रेजेंटेशन सिखाया जाएगा कहाँ पे, फिजिक्स का पहला चैप्टर में। तो यहाँ पे हम लोग क्या होता है, ये जो हम लोग का मोल है, ये मोल हम लोग का यूनिट तो इसका हम लोग लेते हैं मोल, लेकिन उसका डायमेंशन की जब बात करते हैं तो उसका कोई भी डायमेंशन होता नहीं है। क्लियर है? तो हम लोग समझे कि मोल क्या होता है, तो मोल एक तरह का क्या होता है, फिजिकल क्वांटिटी होता है, जिससे हम लोग मेजर कर सकते हैं कि वहाँ पे कितने एटम्स या फिर कितने पार्टिकल्स वहाँ पे प्रेजेंट है। सो ठीक है, और ये जो होता है ये यूनिट हम लोग का होता है जिसका यूनिट होता है मोल, लेकिन ये डायमेंशन लेस होता है। डायमेंशन लेस करने का मतलब, या फिर कभी जैसे बोलेगा यूनिट लेस, या फिर बोलेगा नेम लेस। नेमलेस करने मतलब उसका कोई भी नाम नहीं है, यूनिटलेस उसका कोई भी यूनिट नहीं है, डायमेंशन लेस करने मतलब उसका कोई भी डायमेंशन नहीं है, वेटलेस उसका कोई वेट नहीं होगा। अरे बात को समझ रहे हो ना। यूजीकेस अभी हम बोलने जा रहे थे एजुकेशन लेस अगर बोलेगा इसका मतलब क्या होगा, समझ में आ ही जा रहा है, ठीक है। उसको इलिटरेट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, इलिटरेट। खैर जाने दो। क्या मोल का कंसेप्ट समझ में आया? तो सबसे बड़ा सवाल हम लोग के पास यही आया कि सर ये आखिर मोल है क्या। समझ गए कि मोल एक फिजिकल क्वांटिटी है जो हम लोग नंबर ऑफ एटम्स मॉलिक्यूल्स के बारे में हम लोग को इन्फॉर्मेशन देता है। अब सवाल फिर खड़ा हो गया, निकालेंगे कैसे मोल को, आखिर निकालेंगे कैसे? तो इसी को निकालने के लिए हमारे पास चार फॉर्मूला आए। कितने फॉर्मूला? चार फॉर्मूला, जिसमें से सिर्फ यूज कितना करना है, तीन फॉर्मूला, और उसमें से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट कितना है, दो फॉर्मूला, और उसमें से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कितना, एक, जो ये कभी भी जीवन में छोड़ने वाला नहीं है। जब तक केमिस्ट्री पढ़ोगे पहला वाला फॉर्मूला दौड़ दौड़ के आएगा, उसके बाद सेकंड भी आएगा, थर्ड वाला भी आता है, लेकिन ये सब बहुत कम आता है। लेकिन जब एलेवेंथ की बात करेंगे तो एलेवेंथ में भी कौन आएगा, चारों का चारों आएगा, जिसमें से चौथा हम लोग बहुत ही ना के मात्रा में यूज करेंगे, हम लोग तीन करते हैं। तो अब रहा बात कि सर ये जो मोल होता है इसको निकालेंगे कैसे, तो इसी को निकालने के लिए हम लोग देखें चार फॉर्मूला, जिसमें से एक बार अगर रिकैप करना चाहते हैं तो बहुत जल्दी कर सकते हैं। मोल को हम लोग दिखाते हैं स्मॉल लेटर एन से। किसमें दिखाते हैं? स्मॉल लेटर एन से। तो हम लोग बोलेंगे एन बराबर, मतलब मोल निकालने का फॉर्मूला होता है गिवन वेट, और नीचे होता है क्या चीज, मोलर वेट। उसी प्रकार से सेकंड में देखे थे तो नंबर ऑफ मोल्स बराबर था, इधर ऊपर एटम मॉलिक्यूल्स कुछ भी रहेगा, तो यहाँ पर हम लोग लिखते हैं पार्टिकल्स की संख्या। क्या लिखते हैं? पार्टिकल्स की संख्या, नंबर ऑफ पार्टिकल्स, और नीचे हम लोग डिवाइड करते हैं आवोगाद्रो नंबर से। और ये जो आवोगाद्रो नंबर है इसका वैल्यू वही होता है six point zero two two into ten to the power twenty three.
तीसरा फॉर्मूला था कि नंबर ऑफ मोल्स निकालने का तरीका है कि सर यहाँ पे लिखेंगे मतलब वॉल्यूम, जो भी वॉल्यूम दिया रहेगा इसको लेना है लीटर में और नीचे डिवाइड करेंगे बाईस पॉइंट चार से। और कंडीशन ये होना चाहिए क्वेश्चन में मेंशन होगा कि वो या तो फिर एस टी पी कंडीशन पे या फिर एन टी पी कंडीशन पे। अब रहा बात ये सब क्या कंडीशन होता है, तो जब टेम्परेचर कितना हो जीरो डिग्री सेल्सियस, और वही हम लोग बात करेंगे प्रेशर, तो प्रेशर कितना हो वन ए टी एम हो। अगर इस प्रकार का एनवायरनमेंट दिया गया है, इस प्रकार का कंडीशन दिया है, तो उसी कंडीशन को बोलते हैं एस टी पी या फिर एन टी पी। और ये दिया रहेगा तो ऐसा फॉर्मूला हम लोग यूज करेंगे। चौथा फॉर्मूला हम लोग को क्या है, तो नंबर ऑफ मोल्स बराबर होता है पी वी और अपॉन में होता है आर टी। पी बताता है प्रेशर, we बताता है वॉल्यूम, are बताता है आइडियल, मतलब ये हम लोग को होता है यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट, जिसका वैल्यू होता है zero point zero eight two one litre A T M per mole per kelvin. डरने की बात नहीं है, डरने की बात नहीं है, ठीक है। उसके बाद टी क्या बताता है, टेम्परेचर को। तो ये हम लोग को चार को फॉर्मूला है, ये चारों का यूज कैसे करेंगे इसी के लिए आप सभी को बताया गया था दो लेक्चर्स लेकर के। कितने लेक्चर्स लेकर के? दो लेक्चर्स लेकर के, जहाँ पे इसका सबसे पहले जिक्र किए, फिर इन लोग का जिक्र किए, फिर हम लोग देखें कि आपस में जब मान के चलो वहाँ पे दे देगा वॉल्यूम, पूछ देगा उसका वेट कैसे निकालेंगे, वेट दे दिया, पूछ दिया पार्टिकल कैसे निकालेंगे। तो ये सभी का कंबाइन करके हम एक शॉर्टकट तरीका बताए थे जिसको बोले थे वाई। क्या बोले थे? वाई। यही वाई का डायग्राम से हम लोग पूरा क्या करते हैं, इंफॉर्मेशन को कैलकुलेट कर लेते हैं। तो ये था हम लोग को पूरा कंसेप्ट। तो यहाँ से हम लोग mole concept को बहुत ही बेहतरीन तरीके से सीख चुके थे। अब इसमें थोड़ा सा इसीलिए रिकैप कर दिए ताकि हम लोग को दिमाग में घुसना चाहिए कि आखिर अभी तक कौन कौन सा टॉपिक है जिसको हम लोग पढ़े हैं। सो तो इसी के लिए आप सभी के लिए चार से पाँच वीडियो अवेलेबल करवाया गया है। जैसे कि हमें पता है कि हर स्टूडेंट आ रहे हैं, तो कोई आज आ रहा है, कोई कल आ रहा है, तो मान के चलो जो टॉपिक छूट गया फिर वो लोग कवर कैसे करेगा। और ऐसा संभव नहीं है कि जो हम एक घंटा में पढ़ाए हैं पूरा बेसिक से, उसको हम दो मिनट में कम, मतलब दो मिनट दस मिनट में पढ़ा दे, संभव है? उसी को संभव है पढ़ाना जो पहले से कहीं कहीं पढ़ के आए होंगे, तो उसको तुरंत हम समझा सकते हैं कंसेप्ट क्या है। तो इसीलिए किसी का कंसेप्ट छूट ना जाए, इसलिए हम वीडियो शूट कर रहे हैं। बात समझ में आ रहा है? तो कोशिश कीजिएगा जो चार से पाँच वीडियो बचा हुआ है उसको पहले कवर कर लीजिएगा ताकि हम लोग पैरेलल में जा सके। जैसे आप सभी को पता है कि अल्टरनेट क्लास यहाँ चलता है, अल्टरनेट क्लास आज मेरा चला कल रहेगा क्या? नहीं, परसों रहेगा फिर। तो इसका मतलब सर जो भी गैप रहेगा, और वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं है, आधा घंटा आधा घंटे का वीडियो है और बहुत ही आसान आसान कंसेप्ट है, चाहोगे तो एक से दो दिन में कवर कर लोगे। तो पीछे जितना छूटा हो उसको कवर कर लेना, ठीक है। बात समझ में आया? और घबराने की टेंशन नहीं है कि अरे बाप रे इतना छूट गया हम कैसे पढ़ेंगे, ऐसा कभी नेगेटिव थॉट लाना नहीं है। मास्टर जिंदा है, टेंशन मत लो, चौबीसों घंटा अवेलेबल है। कभी भी कोई भी कंसेप्ट में डाउट होता है तुरंत बेहिचक हमसे पूछा करो। बात को समझ रहे हो, चाहे वो बॉयज़ रहो या फिर गर्ल्स रहे, हमेशा।
अरे मास्टर उतना गंदा नहीं पढ़ाया कि नहीं समझ में आएगा, ठीक। और तुम लोग टेंशन मत लेना कि उन लोग पहले पढ़ लिया तो उन लोग बड़ी तेज है, तेज नहीं है। तुम लोग भी चार को वीडियो देखो ना, उन लोग के बराबर हो जाओगे। बस मेहनत करो। उन लोग दस मिनट मेहनत करता है, तुमको एक घंटा करना पड़ेगा, ठीक है ना। अब हम लोग आते हैं दूसरा कंसेप्ट देखे थे जहां से फिर हम लोग को आया था मोल का ही कंसेप्ट। क्या आया था? मोल का कंसेप्ट, लेकिन उसको पढ़ने का तरीका अलग था। अब जो मोल का कहानी पढ़ने जा रहे हैं वो रिएक्शन से पढ़ेंगे। किससे पढ़ेंगे? रिएक्शन से। अच्छा हिला उला है क्या? ठीक है ना। देखो अब हम लोग पढ़ने जा रहे हैं रिएक्शन। क्या पढ़ने जा रहे हैं? रिएक्शन। अब इस रिएक्शन को पढ़ने का दो तरीका है। इस रिएक्शन को पढ़ने का दो तरीका है। जैसे पहले हम लोग पढ़ा करते थे कि हाइड्रोजन ले लो, ऑक्सीजन ले लो और मिलेगा क्या चीज? पानी। क्या मिलेगा? पानी। तो इसको जब बैलेंस करते थे तो बैलेंस करने के बाद यहाँ पे दो लगाते थे, यहाँ पर दो लगाते थे, बैलेंस हो जाता था। तो इसको पढ़ने का तरीका होता था कि जब दो गो हाइड्रोजन लेंगे, मतलब दो मॉलिक्यूल लेंगे किसका? हाइड्रोजन का, और एक मॉलिक्यूल लेंगे किसका? ऑक्सीजन का, तो हम लोग को कितना मॉलिक्यूल मिलेगा? पानी। दो मॉलिक्यूल पानी मिलेगा। तो इस प्रकार से हम लोग पढ़ा करते थे एक केमिकल रिएक्शन को। अब इसी को हम लोग पढ़ेंगे मोल के बेसिस पे। किसके बेसिस पे? मोल। क्योंकि पहले ही बता चुके हैं, कभी भी रहेगा, चाहे गुंडा को मारना है, चाहे लव स्टोरी रहेगा, चाहे जो भी रहेगा, कौन दौड़ के आएगा? मोल आएगा। भैया यही तो मेन हीरो है, तो इसलिए अभी फिर दौड़ के कौन आ गया? मोल आ गया। तो अभी भी इसको हम लोगों को पढ़ना है क्या चीज? मोल। अब देखो इसको जो दो गो, एक गो, दो गो बोलते थे, अब इसको दूसरा तरीके से पढ़ना है। क्या पढ़ना है कि दो मोल जब लेते हैं हाइड्रोजन, कितना लेते हैं? दो मोल हाइड्रोजन, और एक मोल लेते हैं किसको? ऑक्सीजन को, तो हम लोग को कितना मोल वाटर मिलता है? दो मोल। और ये जो संख्या होता था इसी को बोलते हैं स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट। इसको क्या बोलते हैं? Stoichiometric coefficient. उसको लिखते कैसे हैं देख लो, समझ में आ गया? तो इसको बोलते हैं स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट। और ये जो स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट होता है वो क्या होता है? जब सर कोई भी केमिकल रिएक्शंस होता है, कोई भी रासायनिक अभिक्रिया होता है, तो उसको बैलेंस जब करते हैं, संतुलित करना जरूरी है। अगर संतुलित नहीं करोगे तो द्रव्यमान संरक्षण का नियम क्या हो जाएगा? उल्लंघन हो जाएगा, जो कि हम लोग क्लास एट में भी ढोए, नाइन में भी ढोए, अरे टेंथ में भी ढोए, तो उस सब नियम क्या बनाया गया था, अब उसको उल्लंघन कर दोगे तो बेकार ना हो जाएगा। तो उसको पालन करते हुए हम लोग को क्या करना पड़ता है, हर रिएक्शन को क्या करते हैं? बैलेंस करते हैं। और बैलेंस करे करने के बाद जो नंबर रहता है उसी नंबर को क्या बोलते हैं? स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट। और इसी को अब हम लोग किस नाम से जान रहे हैं?
मोल के नाम से। किस नाम से? मोल के नाम से। तो इससे रिलेटेड बहुत सारा कंसेप्ट होता है। यहाँ पे बोल देगा कि जब हम लोग वाटर का फॉर्मेशन कर रहे हैं तो वाटर का फॉर्मेशन करने के लिए हाइड्रोजन का भी कितना ले रहे थे? दो मोल। जब इसका दो मोल लेते थे ये बनता कितना है? दो मोल। ऑक्सीजन का एक मोल लेते थे ये कितना बनता है? दो मोल। जब हम लोग जान गए रिलेशन कि इसको दो मोल लेते हैं तो इसको दो मोल बनता है, बताओ इसका चार मोल लेंगे तो ये कितना बनेगा? चार मोल। उसी प्रकार से इसका देख रहे थे कि एक मोल लेते हैं तो ये कितना बनता है? दो मोल। इसका दस मोल लेंगे तो ये कितना बनेगा? बीस। समझ में आ रहा है? तो इसी प्रकार से हम लोग का बहुत सारा सवाल आया, तो मोल को समझना आसान था। फिर हम लोग चले वेट वगैरह को लेकर गए। किसको लेकर के? वेट वगैरह लेकर के, कि मान के चलो इसका वेट हम देते हैं बीस ग्राम। कितना देते हैं? बीस ग्राम। तो बताओ वाटर कितना बनता होगा? अंदाजे मत बोल जाना कि दो दो सेम तो इसका बीस तो इसका भी बीस, ऐसा होता नहीं। वो मोल का कंसेप्ट में सेम होता, मास वगैरह का कंसेप्ट में सेम नहीं होता। तो फिर यहाँ पे पता करते हैं कि बीस ग्राम में कितना इसका मोल हुआ। फिर मोल से इसका मोल कंपेयर करते हैं तो पता चलता है कि इसका मोल इतना हुआ। फिर वहां से फिर कैलकुलेट करते हैं क्या चीज़? मास। तो ये सब प्रोसेस बताया गया है जिसके लिए हम लोग दो लेक्चर लिए। कितना लिए? दो लेक्चर। तो इसको फिर से दोबारा बताया नहीं जा सकता, आप लोग प्रयास कीजिएगा। जो वीडियो है उसमें पूरा फुल एनर्जी के साथ बताया गया, जो यहाँ पढ़ा है वही रिकॉर्ड हुआ है, ठीक है। बस थोड़ा सा देखना पड़ेगा, बस देखते देखते सो मत जाना, बैठ के देखना, ठीक है। तो आज का जो कंसेप्ट है ये हम लोग देखने जा रहे हैं आज लिमिटिंग रिएजेंट के बारे में। क्या चीज देखने जा रहे हैं? Limiting reagent. अब ये आखिर लिमिटिंग रिएजेंट होता क्या है ये हम लोग समझते हैं। और प्रयास करना, सब क्लास मिस कर देना, अमित सर का क्लास मिस मत करना, वरना तो पाप लगेगा। जितना अच्छा क्लास हम समझ पाओगे घर में बैठ के उतना बेहतर नहीं समझ पाओगे, क्योंकि क्लास का क्लास माहौल होता है, ठीक है। वीडियो का तो वीडियो। अब देखो वीडियो में जो देखता है उन लोग तरसता है, सर आपके पास आना चाहते हैं पढ़ना, संभव नहीं है। कोई गिरिडीह से है, कोई चतरा से है, कोई उधर धनबाद है, कैसे आएगा पढ़ने के लिए, संभव नहीं है, ठीक है। इधर देखो लिमिटिंग रिएजेंट आखिर होता क्या है, समझते जाना। लिमिटिंग रिएजेंट वह चीज़ होता है जो केमिकल रिएक्शन में सबसे पहले ख़त्म हो जाता है। कहने का मतलब एक चीज़ समझाते हैं, जैसे कोई केमिकल रिएक्शन होता है, ए प्लस बी मिल करके बन रहा है सी और प्लस में डी, या फिर मान के चलो खाली सी ए बनता। अरे ऐसी बात ना कोई केमिकल रिएक्शन होता है कि इधर सर कुछ चीज़ होता है जिन लोग रिएक्शंस करता है और रिएक्शन करने के बाद ये सब बनाता है। जो रिएक्शंस करने के पहले रहता है उसी को बोलते थे रिएक्टेंट। इसको हम लोग क्या बोलते हैं? रिएक्टेंट। और इसको हम लोग क्या बोलते हैं? प्रोडक्ट। हिंदी मीडियम वाला इसको बोलते हैं अभिकारक, इसको क्या बोलते हैं? उत्पाद। समझ में आ गया ना? अब हिंदी वाला हिंदी जगह रहने देना, ठीक है। अब यहाँ पे समझो ये केमिकल रिएक्शन आखिर होता कैसे है। तो कभी भी रिएक्टेंट मॉलिक्यूल जितना हम लोग लेते हैं ये आपस में लड़ाई झगड़ा करते हैं, कोलाइड करते हैं। कोलाइड कहने का मतलब लड़ना झगड़ना। आपस में लोग टकराते हैं, टकराने के बाद इन लोग कंज्यूम होना स्टार्ट हो जाता है। कंज्यूम कौन कौन वर्ड यूज कर रहे हैं सर?
घबराना नहीं है, ठीक है। कंज्यूम कहने का मतलब होता है खत्म होना, कंज्यूम कहने का मतलब खत्म करना, उसका यूज हो जाना, उसका क्या हो जाना, यूज हो जाना। इसका मतलब सर ये दो जो है इन लोग का यूज होना स्टार्ट हो जाएगा। बताइए यूज होगा तो इन लोग बढ़ेगा कि घटेगा? जैसे मान के चलो हम बिस्किट ले लिए, हम उसको यूज कर रहे हैं, वो बढ़ रहा है कि घट रहा है? घट रहा है, तो उसी को बोलते हैं कंज्यूम करना, ठीक है। इसका मतलब जो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स होते हैं ये जब रिएक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं तो इन लोग ही आपस में कोलाइड करते हैं। कोलाइड करने मतलब धक्का मुक्की, तो इन लोग आपस में ही लड़ाई झगड़ा करते हैं, टकराते हैं, टकराने के बाद इन लोग टूटते हैं, टूटने के बाद एक नया चीज़ बनता है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्रोडक्ट बनते हैं। क्लियर है? और जब ये रिएक्शंस होता है तो इन लोग जितना अमाउंट रहता है ये धीरे धीरे खत्म होना स्टार्ट होता है और ये धीरे धीरे क्या होता है, बढ़ने लगता है। अच्छा एक चीज और, कभी सैम्बल हम ऐसा दिखाएं और ऐसा दिखाएं, नीचे दिख रहा है मतलब घट रहा है, ऊपर दिखा रहा है मतलब ये बढ़ रहा है। ये सब शॉर्टकट तरीका है, ठीक है, धीरे धीरे सीख जाओगे। तो अभी क्या हो रहा है सर, एक चीज तो समझ में आया, क्या समझ में आया? कभी भी केमिकल रिएक्शंस की बात होता है तो उसमें रिएक्शंस क्या होता है, खत्म होता है। रिएक्शन क्या होता है, खत्म होता है। या फिर इन लोग ही आपस में लड़ झगड़ करके ये दोनों आपस में यूज होकर के, अब अच्छा बताओ, यहाँ पर ए लिए और यहाँ पर बी लिए, ए बी मिल करके ही हम लोग को सी बन रहा था। क्या बन रहा था? सी। जैसे कि सर हम लोग अच्छा से अभी देखे थे कि हाइड्रोजन लिए, ऑक्सीजन लिए, तब हम लोग को बन रहा था क्या चीज, पानी। अरे यही बन रहा था, हटा दे, बन जाएगा क्या? क्या इसका औकात है कि पानी बना दे? कोई औकात नहीं सर। इसको जा मतलब बनाने के लिए हम लोग को क्या चाहिए, हाइड्रोजन। अच्छा एक रे हटा दे, बन पाएगा क्या? नहीं। उसी प्रकार से सर हम लोग को कार्बन चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए, तभी बनेगा हम लोग को सी ओ टू। हटा दो, बन जाएगा? चाहे कितनों कार्बन रहेगा क्या बन जाएगा क्या? नहीं। इसका मतलब सर अगर कोई केमिकल रिएक्शंस के लिए जितना रिएक्टेंट मॉलिक्यूल की जरूरत पड़ता है उसको होना जरूरी है। जैसे इस रिएक्शन में देखें, सी को बनाने के लिए हमें ए भी चाहिए, बी भी चाहिए, और इन लोग का काम ही क्या होता है, इन लोग आपस में रिलेशन बनाते रहता है। कहने का मतलब इन लोग आपस में यूज करते रहता है, इसका भी कुछ अमाउंट लगता है, इसका भी कुछ अमाउंट लगता है, तभी हम लोग को बनता है क्या, सी बनता है। बात को समझ रहे हो? अब मान के चलो ए था दो गो और ये था तीन गो, बताओ ये कब तक रिएक्शन करेगा? कहने का मतलब नहीं समझा। जैसे मान के चलो इसमें देख रहे थे कि एक जरूरत था, इसमें भी कितना जरूरत था, एक। अभी ले लिए इसका कितना, दो, और इसका कितना ले लिए, तीन। अब बताओ ये कब तक रिएक्शन चलेगा? जब सर दो दो खत्म हो जाएगा। अब बताओ क्या, अब ये मान के चलो ऐसा बोलेंगे, जैसे हम ये एक बना मतलब लिए ए भी एक लिए, तो ये बन कितना रहा था, मतलब अरे ए भी बन रहा था एक, मान के चलो कितना बन रहा था, एक। अब बताइए रिएक्शंस कर करके यह प्रोडक्ट सबसे ज्यादा कितना बना सकता है, दो तीन एक चार, कितना? चार को ऑप्शन है, ठीक। एक बनाएगा, दो बनाएगा, तीन बनाएगा, चार बनाएगा, कितना बना सकता है? फिर समझो, उड़ जाता है तुम लोग। इसका एक मोल दिए, इसका भी एक मोल दिए, एक एक मोल रहते तो ये कितना बनाता है, एक मोल। अगर इसका दो मोल दे दिए, इसका तीन मोल दे दिए, तो अब बताओ ये कितना मोल बनेगा?
कितना बनाएगा? दो बनाएगा। कितना बनाएगा? दो। कैसे सर? अब देखो इसका दो है, ये दो को यूज करेगा तो इसको भी तो दो यूज करना पड़ेगा। अब ये दो को यूज कर लेगा तो ये कितना बचेगा बाबा जी? इसके पास कितना बचेगा? एक। इसका कितना बना? दो बना अभी तक, क्योंकि दो को खत्म हुआ तो दो को बना। क्या आगे और रिएक्शन होगा सर? यहाँ पे हम लोग को पता है कि ए रहेगा बी रहेगा तभी तो रिएक्शन वहाँ करेगा। अभी बताएं कि अगर हाइड्रोजन रहेगा ऑक्सीजन रहेगा तभी क्या बन सकता है? पानी। हाइड्रोजन में गैप कर देंगे तो कभी भी बनने वाला नहीं है। तो अब क्या होगा कि हम लोग को केमिकल रिएक्शंस दिया हुआ रहेगा, केमिकल रिएक्शंस दिया हुआ रहेगा, उसमें कुछ कुछ अमाउंट भी दिया रहेगा, कुछ कुछ अमाउंट, जैसे भी बोल दिया ए का इतना है बी का इतना, कुछ भी और दे देगा। अब इसमें से हमें पता करना है, पता क्या करना है? लिमिटिंग रिएजेंट। क्या पता करना है? Limiting reagent. अब ये जो लिमिटिंग रिएजेंट है इसी को कैलकुलेट करना है कि आखिर यहाँ पर ए है और यहाँ पर बी है, ये दोनों में से बताओ कि लिमिटिंग रिएजेंट है कौन। अब लिमिटिंग रिएजेंट का मतलब होता है जो रिएक्शंस के दौरान सबसे पहले खत्म हो जाता है, रिएक्शन के दौरान सबसे पहले खत्म हो जाता है, जो जल्दी यूज हो जाता है, जो जल्दी कंज्यूम हो जाता है केमिकल रिएक्शन में, उसी जो रिएक्टेंट होता है या फिर उसी रिएजेंट को हम लोग किस नाम से जानते हैं? लिमिटिंग रिएजेंट के नाम से जानते हैं। गोल गोल घुमा कर कहाँ है पूरा बड़का गांव लेकर के, पूरा बरही लेकर के, क्या समझ में आया लिमिटिंग रिएजेंट क्या होता है? सो समझ में आया? तो सर यहाँ पे लिमिटिंग रिएजेंट एक ही चीज समझ में आया, जो जल्दी खत्म हो जाए, केमिकल रिएक्शंस करने के समय जो जल्दी खत्म हो जाए। अब बताए ए और बी में लिमिटिंग रिएजेंट कौन होगा? ए होगा। क्यों सर? ये तो जल्दी ही खत्म हो जा रहा है, ये खत्म हो गया, ये क्या हो गया? बच गया। तो जो जल्दी खत्म होगा उसी को क्या बोलते हैं? Limiting reagent. अगर इस क्वेश्चन में पूछता कि बताओ एल आर क्या है, एल आर मतलब लिमिटिंग रिएजेंट, क्या बोलता? हो गया। कोई दिक्कत? दिक्कत तो तब आता है जब हम लोग को कैलकुलेट करने बोलता है। पूछती है का? ना नहीं ना तो हो सकता है घर में मेकअप वेकअप करने के लिए भूल गई होगी तो थोड़ा ले लेते हैं। अच्छा सीरियस मत लेना, हाँ, तो ऐसा ना कि गाली उली देने लग जाना। <laughs> हाँ सर क्रीम लगाते हैं सर, और आप कौन लग दे रहे हैं यहाँ इंकवा वाला, कैसे लगा लेंगे? चल देखो, लिमिटिंग रिएजेंट का मतलब क्या होता है? जो सबसे पहले खत्म हो जाए, जो सबसे पहले खत्म हो जाए। तो यहाँ पे हम लोग इंग्लिश में लिख सकते हैं, इंग्लिश में लिख सकते हैं, जैसे तो हम लोग को समझने के लिए चलो इंग्लिश में लिख देते हैं। क्या लिखेंगे कि वैसा या फिर ऐसा, क्या लिख दे, चलो लिख देते हैं the reagent, क्या चैट वाला वही अच्छा लगता है, इंग्लिश वाला अच्छा लगता है, अच्छा चलो ये वाला एक बार लिख लेते हैं, the reagent और reactant which is consumed first, Consume first in a chemical reaction, in a chemical reaction. अच्छा, रिएक्शन को are x N से दिखाएंगे, समझ जाओगे ना, क्या कि उतना ज़्यादा नहीं लिखते हैं हम, जब से पढ़ाते आ रहे हैं तब से रिएक्शन को are x N से ही दिखाते हैं, ठीक है। क्या बोला कि the reagent या फिर the reactant, वैसा रिएक्टेंट या फिर वैसा रिएजेंट जो क्या हो जाए, कंज्यूम हो जाए फर्स्ट, मतलब जल्दी ही वो कंज्यूम हो जाए, सबसे पहले खत्म हो जाए केमिकल रिएक्शन में, तो वही रिएक्टेंट वही रिएजेंट को किस नाम से जानते हैं, लिमिटिंग रिएजेंट के नाम से जानते हैं। कोई दिक्कत? इसको अगर इंग्लिश में लिखना है तो लिख लो, हमारा सबसे प्यार लगता है इसी में। जो रिएक्टेंट जो रिएक्टेंट सबसे पहले सबसे पहले समाप्त हो जाए उसे एल आर कहते हैं। अच्छा, ऐसे करते थे क्या, जो रिएक्टेंट सबसे पहले समाप्त हो जाए is called, कैसा रहा <laughs> लिमिटिंग रिएजेंट। मजा वाला क्या डेफिनेशन, हम लोग ऐसे नहीं पढ़ेंगे। चलो आप समझ में आ जाएगा ना। अब सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये क्रिएट होता है ना कि लिमिटिंग रिएजेंट को हम लोग कैसे कैलकुलेट करेंगे। अब जैसे हर टीचर का पढ़ाने का तरीका अलग अलग होता है, जैसे हम भी बहुत सारे शिक्षकों से पढ़े हैं, ऐसा थोड़ी हम पैदा होते ही सब कुछ समझ गए थे, नहीं ना, ऐसा संभव नहीं है। तो हम भी जब पढ़ रहे थे तो हम भी बहुत सारे टीचर से पढ़े थे, तीन चार टीचर से पढ़े थे, बहुत सारे का वीडियोज़ वगैरह भी देखे, तो सबका पढ़ाने का अलग अलग तरीका। फिर हमें मिले एक टीचर्स, और एक टीचर मिले तो जो लिमिटिंग रिएजेंट समझाने का जो उनका तरीका था अलग ही था। मतलब सब बोलता था इसका एक मोल, इसका दो मोल लेंगे तो ये तीन मोल मिलेगा, तो ऐसे खत्म होगा, समझ में नहीं आता था। और निकालना होता था बस यही कि लिमिटिंग रिएजेंट होता कौन है, कैसना है, या फिर उसके पास जब रिएक्शंस करने के बाद उसका कितना कितना अमाउंट बचा है या फिर कितना अमाउंट प्रोडक्ट बना है। तो ये सब हम लोग क्या करते हैं केमिकल रिएक्शन में, जैसे हम लोग वहाँ पे पढ़ रहे थे ना स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट में कि इसका एक मोल लेते हैं तो इसका इतना होता है, इतना ये कंज्यूम होगा। तो उस प्रकार से पढ़ने में और उस मेथड से जब हम लोग लिमिटिंग रिएजेंट कैलकुलेट करने जाते हैं तब बज कर रह जाते हैं, मतलब वही समय उलझ जाते हैं और लिमिटिंग रिएजेंट तक पहुंच नहीं पाते हैं। अक्सर हम लोग को आंसर क्या हो जाता है, गलत हो जाता है। तो इसी को बताने का तरीका बहुत ही शॉर्टकट है, बहुत ही शॉर्टकट, बहुत ही शॉर्टकट क्या है, कैसे हम लोग कैलकुलेट करेंगे अभी जस्ट बताएंगे। पहले इसको लिख लो, क्या लिख लिए, एक बार लिख लो, उसके बाद हम लोग प्रैक्टिस करेंगे और कैलकुलेट करेंगे कैसे लिमिटिंग रिएजेंट निकालते हैं।
देखो इसका सवाल, हाँ सवाल देखो किस प्रकार से रहेगा। अभी देखो हम लोग को क्या होता है ना, जैसे अभी इसका कंसेप्ट बताया लिमिटिंग रिएजेंट का, जो मोल वूल का जो कंसेप्ट होता था उसी प्रकार से सेम हम लोग किया करते थे किसमें, स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट में। क्वेश्चंस भी जब दिया रहेगा हम लोग पकड़ ही नहीं पाओगे कि ये लिमिटिंग रिएजेंट का कंसेप्ट है कि ये हम लोग को स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट का है। तो इसको पहचानेंगे कैसे, तो उसके लिए एक शॉर्टकट तरीका है। शॉर्टकट तरीका ये होता है कि कभी भी, चलो उसको लिख ही देते हैं, उसके बाद हम लोग क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। इधर हम ले लेते हैं स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, एस सी मतलब क्या समझ गए, और इधर हम लिख देते हैं एल आर, एल आर मतलब भी समझ जाओगे। अब देखो होगा क्या, कब आखिर हम लोग जानेंगे कि वो गिवन क्वेश्चंस स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट के बेसिस पे बनेगा कि वो वाला हम लोग किसके बेसिस पे, लिमिटिंग रिएजेंट से बनेगा। तो इसको पढ़ने का एकमात्र तरीका है, जैसे यहाँ पे रिएक्शन दे देते हैं ए प्लस बी और बन रहा है मान के चलो प्रोडक्ट, क्या बन रहा है यहाँ पर, प्रोडक्ट। उसी प्रकार से यहाँ पर ए प्लस बी बन रहा है और यहाँ पर भी क्या बना, प्रोडक्ट, मतलब ए और बी का मिलने से प्रोडक्ट बना। अब समझना, कभी भी क्वेश्चंस में ध्यान से सुनना, कभी भी क्वेश्चंस में या तो ए का इंफॉर्मेशन या तो बी का इंफॉर्मेशन दिया रहे, या का कहने का मतलब क्या समझ रहे हो कि या तो फिर इसी का वैल्यू दिया रहेगा या फिर इसका, क्या दोनों का रहेगा क्या, नहीं। अगर क्वेश्चंस में किसी एक रिएक्टेंट का ही सिर्फ वैल्यू दिया है तो वो क्वेश्चन सीधा हम लोग किससे बनाएंगे, स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से बनाएंगे। और अगर यदि क्वेश्चंस में दोनों रिएक्टेंट का वैल्यू दिया है, मतलब एक से ज़्यादा का वैल्यू दिया रहेगा, तुरंत हम लोग जान जाएंगे किससे बनेगा, लिमिटिंग रिएजेंट। एकमात्र ये तरीका। और नहीं तो जानते हो हम इलेवेंथ में कुछ नहीं जानते थे लिमिटिंग रिएजेंट और स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, आदमी क्वेश्चन में नहीं समझ में आ रहा है, बनाते थे ऐसा गलत बन जाता था ऐसा, तो आखिर समझे तो समझे कैसे। तो ये सब बहुत आगे चल करके समझ में आया कि स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट और लिमिटिंग रिएजेंट में अंतर हम लोग कैसे करेंगे। तो एकमात्र है तो इसको हम इंग्लिश में ही लिख देते हैं ताकि हम लोग को कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। इसमें किसी एक रिएक्टेंट का किसी एक रिएक्टेंट का वैल्यू गिवन रहेगा, गिवन होगा। क्या बात समझ में आ जाएगा इतना ही में, क्या और कुछ लिख दे, समझ में आ जाएगा ना। इसमें क्या रहेगा, एक से ज्यादा या फिर सभी का लिख देते हैं ना, इसमें सभी का, सभी रिएक्टेंट का, सभी रिएक्टेंट का वैल्यू गिवन रहेगा, हाँ बिल्कुल देंगे, अभी एग्जाम्पल कहीं तो प्रैक्टिस करने वाले, अभी क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे ना, समझ में आ जाएगा। इसमें और समझने के लिए ये वाला या फिर ये वाला, और यहाँ पर क्या लिख देना, ओ, समझ में आ जाएगा कि अच्छा ये दोनों का, और इसमें क्या रहेगा, इसका और इसका, ये दोनों का प्लस लगा देना, ताकि समझ में आ जाएगा, इसका भी दिया रहेगा और उसका भी दिया रहेगा। एक बार लिख लो, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बाकी क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे तो वहाँ से ऑटोमेटिक समझ में आ जाएगा। देखो जैसे हम लोग एक केमिकल रिएक्शन हम लोग ले लेते हैं कोई भी, वहाँ से हम लोग अभी सबसे पहला मकसद क्या है, लिमिटिंग रिएजेंट निकालना, फाइंड लिमिटिंग रिएजेंट। अगर लिमिटिंग रिएजेंट को हम लोग समझ जाएंगे अच्छा तरीका से, उसके बाद हम लोग सवाल करेंगे इसका बेहतर बेहतर। अभी सबसे पहले यही निकालना सीखेंगे कि आखिर लिमिटिंग रिएजेंट को कैसे हम लोग कैलकुलेट करेंगे या फिर लिमिटिंग रिएजेंट कौन होगा, समझना। जैसे मान के चलो हम लोग वाटर का फॉर्मेशन कर रहे हैं, कैसे करेंगे, H two plus O two मिलके क्या बनता है, H two O. Balance करो, इसका होता है दो, तो यहाँ पर भी क्या होता है दो, इसका कितना होता है एक। अब देखो ये तो हम लोग को रिलेशन से समझ में आता है, मतलब कभी भी कोई केमिकल रिएक्शंस रहेगा तो उस केमिकल रिएक्शन को हमारा एक साथ एक ही मकसद होता है, पहले बैलेंस करना। क्या करना, बैलेंस करना। क्योंकि जैसे बैलेंस नहीं करोगे तो हम लोग नाइन्थ क्लास टेंथ क्लास से जो एक रट्टा मारते आ रहे थे, क्या चीज, Law of conservation of mass, द्रव्यमान का संरक्षण का नियम, वो हम लोग उल्लंघन कर दोगे। इसलिए उसी के लिए हम लोग क्या करते हैं, उसको बैलेंस करते हैं। तो सबसे पहला मकसद होगा बैलेंस करना। उसके बाद जानते हो हम लोग को गिवन डाटा रहेगा, हम लोग को क्या रहेगा, गिवन डाटा। तो हम लोग को देखो गिवन इंफॉर्मेशन क्या क्या बोल देगा, क्वेश्चंस में बोल देगा कि यहाँ पे जो हाइड्रोजन है वो हाइड्रोजन चार मोल है, कितना है, चार मोल। बोल देगा कि ये चार मोल है जो रिएक्ट कर रहा है किससे, तो मान के चलो यहाँ पे बोल देगा कि दो मोल किससे, ऑक्सीजन से। किससे कर रहा है, दो मोल ऑक्सीजन से ये रिएक्ट कर रहा है। चलो यहाँ पे लिख देते हैं तीन मोल, कितना लिख देते हैं, तीन मोल। बोला क्या क्वेश्चंस, क्वेश्चंस बोला कि दो मोल हाइड्रोजन है। अरे सबसे पहले तो हम लोग को बोल दिया वाटर का फॉर्मेशन करना है सर, तुरंत हम लोग केमिकल रिएक्शन लिख लेंगे। क्वेश्चन में मेंशन था कि जब हम लोग चार मोल हाइड्रोजन को रिएक्शन करवाते हैं तीन मोल ऑक्सीजन के साथ, तो हम लोग को बनता क्या है, वाटर। तो हमें ये बताना है कि यहाँ पे इस रिएक्शंस में लिमिटिंग रिएजेंट कौन होगा, लिमिटिंग रिएजेंट कौन होगा। उसके बाद देखो अभी ये क्वेश्चंस को बढ़ा करके भी और यहाँ पे इंफॉर्मेशन पूछेगा, लेकिन सबसे पहला कदम क्या उठाएंगे, लिमिटिंग रिएजेंट को पहचानना। अब देखो अगर लिमिटिंग रिएजेंट बोलेगा सर, लिमिटिंग रिएजेंट का एकमात्र हम लोग को जानते हैं कहानी कि जो पहले खत्म हो जाता है, जो पहले खत्म हो जाता है। तो अब बताओ कौन पहले खत्म होगा, ऑक्सीजन खत्म होगा, लेकिन गलत हो जाएगा। क्या हो जाएगा? गलत। यही बात होता है कि जब हम लोग इस प्रक्रिया से जाते हैं तो यहीं से कहानी उल्टा हो जाता है। और इसको समझाने के लिए मास्टर सब फिर पता ना इसका दो मोल, इसका एक मोल, कैसे कैसे वो लोग पढ़ाते हैं हमें समझ में नहीं आता, हम लोग खुद आज तक समझ में नहीं आया, ठीक है। तो उस मेथड से जाना और मतलब नंबर पूरा कटवाना, तो इसलिए उस मेथड से ना जा करके हम लोग देखो कितना आसानी मेथड से सीखेंगे कि लिमिटिंग रिएजेंट क्या होता है या फिर कैसे हम लोग निकालेंगे। कभी भी गिवन मोल रहेगा, कभी भी, ठीक है। अभी जैसे इसका चार मोल दिया है, इसका कितना दिया है? तीन मोल। हमें निकालना क्या है? Limiting reagent. कभी भी लिमिटिंग रिएजेंट निकालना है तो मेरा मकसद एक ही रहेगा, जो जल्दी खत्म हो जाएगा, जो पहले खत्म हो जाएगा। जो पहले खत्म हो जाएगा कहने का मतलब जिसका मोल कम होगा, लेकिन मोल यहाँ वाला नहीं। हम लोग वहां पे लिमिटिंग रिएजेंट निकालने के लिए क्या करेंगे, जो भी गिवन मोल रहेगा उसको डिवाइड करेंगे रिस्पेक्टिव स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से। कहने का मतलब जो यहाँ पे मोल दिया है, किसका दिया है? एच टू का, तो ये तो हम लोग को गिवन मोल है, इसको डिवाइड कर देंगे किससे? इसी का स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से। मतलब इसका स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट कितना है? दो। तो इसका जब लिमिटिंग रिएजेंट निकालने जाएंगे तो हम लोग क्या करेंगे, चार और बटा में कितना करेंगे? दो। इसका कितना करेंगे? थ्री और अपन में कितना? वन। अब इसमें देखो कितना हो जाएगा? टू, इसमें कितना हो जाएगा? थ्री। तो ये होता है आफ्टर रिएक्शन, ये होता है आफ्टर रिएक्शन कि रिएक्शंस के बाद हम लोग को ये सारा कुछ होगा, या फिर डायरेक्टली छोड़ दो ये सब। अभी सिंपल यहाँ पे लिखो, सबसे पहले गिवन था, क्या था? गिवन। तो गिवन में चल रहे थे हम लोग को क्या था कि ये चार मोल दिया था, ये कितना दिया था? तीन मोल। तो उस समय फिर हम लोग को फाइंड आउट करना है कि आखिर पहले खत्म कौन हुआ होगा, पहले खत्म कौन हुआ होगा। तो उसके लिए क्या करते हैं सर, जो भी गिवन डाटा रहता है उसको स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से क्या करते हैं? डिवाइड। अब डिवाइड करने के बाद देखना है कि सबसे छोटा वैल्यू कौन है, कौन है? हाइड्रोजन। तो अगर यदि हम बोलेंगे कि बताओ लिमिटिंग रिएजेंट कौन होगा, तो बताओ लिमिटिंग रिएजेंट किसको बोलोगे? हाइड्रोजन को। कौन होगा लिमिटिंग रिएजेंट? हाइड्रोजन। हालांकि इसको समझाने का तरीका होता है एक मोल दो मोल, जैसे उन लोग रिलेट करते हैं वैसे, लेकिन उस मेथड से जाओगे ना हम समझाने में सक्षम हो पाएंगे ना तुम लोग समझने में सक्षम हो पाओगे। एक ही बात याद रखो, जब हम नहीं समझ पाए उतना अच्छा मेथड से तुम लोग समझ पाओगे नहीं। तो सबसे बेहतर, क्योंकि देखो यहाँ से क्वेश्चन पूछता है, यहाँ से क्वेश्चन पूछता है, चाहे कंपिटेटिव एग्जाम की बात करो चाहे बोर्ड एग्जाम की बात करो, तो सर आखिर हम लोग इसको सही जवाब कैसे देंगे? तो तरीका सीख लो, कभी भी लिमिटिंग रिएजेंट बोलेगा तो जो भी डाटा दिया रहेगा उसको तुरंत डिवाइड कर देंगे, उसे कहाँ? स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से डिवाइड करने के बाद अब देखेंगे किसका वैल्यू सबसे कम है, जो सबसे पहले कम, क्योंकि देखो ये दो मोल यूज होगा तो ये कितना होगा? तीन मोल। तो इसका दो मोल जब यूज हो जाएगा तो इसका भी दो मोल यूज होगा, तो इसका बच जाएगा कितना? एक मोल। और एक मोल रह के भी कोई फायदा नहीं हुआ। तो किसके वजह से ये रिएक्शन रुक गया?
हाइड्रोजन की वजह से, इसलिए जिसकी वजह से हम लोग का रिएक्शन रुक गया उसी को क्या बोलते हैं, लिमिटिंग रिएजेंट। क्या बात समझ में आ जाएगा? तो यहाँ पे हम लोग देख लिए कि सर ये हम लोग को क्या होगा, लिमिटिंग रिएजेंट होगा। और कहानी समझ में आ गया? अगर ये कहानी समझ गए हो तो क्या एक क्वेश्चन दे, एक क्वेश्चन हम देते हैं। अच्छा ये लिख लो पहले, लिख लो लिख लो लिख लो, इसको लिख लो पहले। देखो क्वेश्चन देखो, समझो एक बार। अच्छा अभी एक कंसेप्ट लिखवाए थे बंटवारा करके, जिसमें से बोले थे कि एक रहेगा स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, एक रहेगा लिमिटिंग रिएजेंट का। दोनों क्वेश्चंस एकदम लगेगा हूबहू सेम जैसा, और बनाने का तरीका भी वैसा ही रहता है, लेकिन हम लोग पकड़ नहीं पाते हैं कि वो लिमिटिंग रिएजेंट का है कि स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट। तो उसी के लिए अभी हिंट्स दे दिए थे कि लिमिटिंग रिएजेंट रहेगा तो उसमें दोनों का इन्फॉर्मेशन रहेगा। किसका रहेगा? दोनों का इन्फॉर्मेशन। और वही स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट रहेगा तो किसी एक का वैल्यू दिया रहेगा। अब देखो ये क्वेश्चन को समझो, क्या बोला है, बोला है the moles of S O two. क्या बोला? The moles of S O two is reacted with five mole of O two. कहने का मतलब चार मोल S O two react करता है किसके साथ, पांच मोल ऑक्सीजन के साथ, अकॉर्डिंग टू the reaction. जो रिएक्शन दिया है इसके अकॉर्डिंग। रिएक्शन में तभी देख रहा है ये दो मोल है, ये एक मोल, तब ये हम लोग को क्या होगा, दो मोल बनता है। ठीक है सर, अभी सबसे पहले जाएंगे गिवन डाटा में या फिर गिवन मोल्स में। क्या क्या गिवन मोल्स दिया हुआ है? तो सर हम लोग को गिवन है कि एस ओ टू का कितना, चार मोल, कि ये है सर चार मोल जो रिएक्ट कर रहे हैं किसके साथ, पांच मोल ओ टू के साथ। क्लियर है? तो अब हम लोग को कैलकुलेट करना है लिमिटिंग रिएजेंट। क्या कैलकुलेट करना है? लिमिटिंग रिएजेंट। कैसे कैलकुलेट करेंगे? तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे रिएक्टेड मोल, रिएक्टेड मोल्स। इसका कहने मतलब कितना कितना मोल्स उन लोग रिएक्ट करेगा। तो अभी देखो इससे मत समझना कि ये चार मोल रिएक्ट करेगा तो ये पांच मोल लेगा, ऐसे करके हम लोग समझेंगे नहीं, क्योंकि वैसे समझने जाता है बहुत मुश्किल हो जाता है। तो हम लोग देखो कैसे समझेंगे, सबसे पहले डिवाइड करेंगे। सबसे पहले क्या चाहिए, डिवाइड। कैसे करेंगे, इसमें चार और बटन क्या लिखेंगे, दो करेंगे। इसका कितना, पाँच और बटा में एक, इसका कितना हो जाएगा दो, इसका कितना हो जाएगा पाँच। अब बताओ सबसे कम कौन? अभी यहाँ का मोल से पता चलेगा कि जब एस ओ टू का दो मोल लेते हैं तो ओ टू का कितना लेना पड़ता है, पांच मोल। तो अब बताओ कौन जल्दी खत्म होगा, दो मोल। कि सर जब ये दो मोल खत्म हो जाएगा तो इसका दो मोल खत्म होगा, तो इसका बचेगा कितना, तीन मोल। तो इसका मतलब सर जो पहले खत्म हो जाएगा, क्योंकि इसके बिना गाड़ी आगे चलेगा नहीं, तो जो खत्म हो जाता है इसी को बोलते हैं क्या चीज, लिमिटिंग रिएजेंट। क्या बात समझ में आ गया? अब इससे और सवाल बनता है, जो सवाल बात करेंगे हम लोग नेक्स्ट क्लास में, कोई दिक्कत? बहुत अच्छा अच्छा सवाल बनता है। फिर अब तो थोड़ा सा आइडिया तो हो गया ना कि हम लोग कैसे पहचानेंगे सर। जैसे अभी बोल देते हैं बताओ ये किसका क्वेश्चन होगा, स्टोइकियोमेट्रिक की लिमिटिंग का, तुरंत बोल देता है लिमिटिंग का। कैसे? क्योंकि सर यहाँ पे रिएक्शन में जो रिएक्टेंट था दोनों का वैल्यू दिया था, तो आगे क्लास में हम लोग और भी मज़ेदार तरीके से पढ़ेंगे। बाकी याद रखो कि जो भी स्टूडेंट है जो नया नया है, जा करके पहले कोशिश करना वो पांचों वीडियो को देख लेने का, वो हम्बल रिक्वेस्ट रहेगा, इसलिए क्योंकि इतना जान लो, अगर यदि ये सब कंसेप्ट नहीं समझते हो तुम्हारा कितना नुकसान होगा समझो। पहला चैप्टर खत्म, जो कि ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ से पूछता है, लगभग छः क्वेश्चन लगभग पूछ ही देता है बोर्ड एग्जाम में। उसके बाद इसी से रिलेट करके पूछेगा थर्मोडायनामिक्स, और थर्मोडायनामिक्स पूरा केमिस्ट्री का सबसे वास्ट चैप्टर है। कहने का मतलब वो केमिस्ट्री को अगर समझ लिया थर्मोडायनामिक्स तो समझो बहुत बड़का चीज़ तुम लोग समझ गया, मज़ा लगेगा उसमें। पूरा एनर्जी वगैरह इंथैल्पी वगैरह के बारे में पढ़ना है तो बहुत लोग जाकर के अटक जाता है उसमें, तो उसमें फिर से हम लोग को मोल इस सब का जरूरत पड़ेगा। अब यही नहीं कंसेप्ट क्लियर है तो वहाँ से कहाँ जाओगे, बात तो समझ रहे हो। तो ये बहुत कुछ है। बाकी ट्वेल्थ क्लास में जाओगे तो वहाँ पर तो कहना ही नहीं है, जैसे जैसे बढ़ते जाओगे इसका यूज बढ़ते चले जाएगा। तो पहले वो वीडियो जितना भी है पुराना वाला उसको देख लो, मतलब इससे पीछे वाला, उसके बाद फिर आगे क्लास में मज़ा आ जाएगा। ठीक है, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में।